नरेंदर मोधी और राहुल गांधी में कौन है जादा अमीर? मोधी और राहुल में किसके पास है जादा पैसा? राहुल और मोधी ने अपने अपने हलफ नामे में दिया संपत्ती का ब्योरा भले ही नरेंदर मोधी दो बार से प्राधान मंत्री हो मगर संपत्ती के मामले में राहुल गांधी पियम मोधी से साथ गुना जादा अमीर है पियम मोदी और राहूल गांधी के संपत्ती के बारे में जाने तो पियम मोदी के पास तीन करोड की कुल संपत्ती है जबकि राहूल गांधी के पास बीस करोड की संपत्ती है अपने चुनावी हलफ नामे में पियम मोदी ने चार सोने की अंगूटी का जिक्र किया है जिसकी कीमत 2,66,000 रुपए है जबकि राहूल गांधी के पास 4,002,000 रुपए का सोना है पियम मोधी के हाथ में नगद 52,920 रुपए है जबकि राहूल गांधी के पास कैस में 55,000 रुपए है पियम मोधी और राहूल गांधी दोनों ही राजनेताओं के पास ना तो निजी घर है और ना ही कार है जबकि बैंक में जमा राशी की बात करें तो पियम मोधी के अकाउंट में कुल 89,304 रुपए जमा है जबकि राहूल के बैंक अकाउंट में 26,25,157 रुपए हैं पियम मोधी ने नैशनल सेविंग स्कीम में 9,12,398 रुपए रखी हैं उनके नाम पर कोई लोन नहीं है राहूल गांधी ने NSS, Postal Saving और Insurance में 61,52,000 रुपए लगाए हैं एफिडेविट के मुताबिक प्रदान मंत्री नरेंद मोधी के इंकम का प्राइमरी सोर्स उनकी गवर्मेंट सेल्डी और उनकी सेविंग्स पर मिला इंटरेस्ट है राहूल गांधी के इंकम का सोर्स, सांसत कवेतन, रॉयल्टी, किराया, बॉन सेब्याज और म्यूचुल फंड से कैपिटल प्रॉफिट है बदादे की मंगलवार को पियम मोधी ने लगातार तीसरी बार वारणसी लोकसभा सीट से नामांकन दाखे किया है जबकि राहूल गांधी दो सीटों से फिर से चुनाव लड़ रहे हो, जिसमें केरल की वाइनार सीट और दूसरी यूपी की रायबरेली सीट है जहां से वे पहली बार चुनावी मैदान में है राहूल पर अलग-अलग राज्यों में 18 मामले दर्ज हैं, इसमें से मानहानी के एक मामले में उन्हें दोशी ठैडाया गया था और दो साल जेल की सजा भी दी गई थी, हालकि 4 अगस्ट 2023 को सुप्रीम कोट ने उस पर रोक लगा दी थी, जबकि PM मोधी पर कोई केस नहीं है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपका कोई सुजाय या शिकायत है, तो कमिन करके जरूर बताएं धन्यवाद, जैहिंग, जै भारत